दोस्तों ट्रेडिंग वाली वीडियो के निचे अकसर आप लोगों ने कमेंट किया हुआ है कि कोई बहतर मॉनीटर बता दीजिए जो हमें ट्रेडिंग में हेल्प कर सके ट्रेडिंग में बहतर परफ़र्मेंस दे सके तो ट्रेडिंग के लिए खास करके अगर हम उसके बारे में बात करें, तो एक्वली ट्रेडिंग के अंदर हमें जादेतर टेक्स्ट को पढ़ना होता है, बहुती छोटे-छोटे टेक्स्ट को पढ़ना होता है, डार्क बैक्डाउंड पर जो है टेक्स्ट जो है उभर करके आता है, जिसको हमें read करना होता है तो उस condition के लिए हमें चाहिए होता है एक बहतर pixel का monitor ताकि pixelation की जरा भी problem ना हो क्योंकि अगर आप size बढ़ाते हैं और वहाँ पर pixels अगर आपके monitor में कम है तो उस वक्त जो है pixelation की problem आएगी जिसके वज़े से जो text है बहुत ही चोटे text अगर होंगे तो वो clear आपको दिखाई नहीं देंगे तो अगर आप बहतर के लिए 4K monitor लेते हैं तो कोई भी problem नहीं है किसी भी size में आप 4K monitor को यूज कर सकते हैं लेकिन budget अगर कम है आपका और चाहते हैं कि बहतर quality मिले तो trading के अंदर अगर एक से दो दो से तीन अगर आप जो है monitor यूज करना चाहते हैं तो 24 inch का monitor आपके लिए perfect रह सकता है अगर कई सारे monitor आप यूज करना चाहते हैं तो और उसके अंदर अगर budget कम है तो 2K monitor आप जो है यूज कर सकते हैं आपका काम बहुत ही बहतर ढंसे होगा और आज की रिट में अगर future proof monitor अगर आप buy करना चाहते हैं तो कम से कम 2K buy कीजिए 4K की तो बात ही अलग है 4K use करते हैं तो बिलकुल भी अलग बात है उसके लिए कहना ही क्या है लेकिन 2K अगर use करते हैं तो बहुत ही बहतर हो सकता है कौन से model की हम लोग बात करने वाले हैं समझने के लिए वीडियो के साथ अंतक बने रहे हैं वीडियो पसंद आते हैं पिलिए वीडियो को like भी कर दिया करें share भी कर दिया करें पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को subscribe करें क्योंकि इस टाइप की तमाम वीडियो में ले करके आता रहता हूँ आए दोस्तों आगे हम लोग बात करते हैं कि कौन कौन से model है जिनको आप बाहर कर सकते हैं तो इसके अंदर सबसे पहले हम आ जाते हैं क्योंकि LG के अंदर बहुत ही अच्छे अच्छे models जो है अवलेबल रहे हैं LG काफी लोगों का पतसंदीदा ब्रांड भी रहा है तो LG के अंदर ये जो model है LG का 24 inch के अंदर QHD 2K monitor है 25-6 x 14-40 का pixel इसके अंदर आपको मिल जाता है ये 2K का resolution है और IPS panel भी है कई सारे monitor लगाते हैं अगर आप इधर उधर से भी देखते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता इसके अलमा SRGB 99% होने के वज़े से जो है आप इस पर बहतरीन color आपको मिल पाएगा साथ में ही ये monitor जो है height adjustable भी है pivot 2V में जो है ये move कर जाएगा swable भी है display port के साथ में 12 के अंदर HDMI मिल जाता है 3 side bezel बहुत ही कम आपको देखने को मिलता है बहतरीन color के साथ में बहतरीन look के साथ में ये monitor आपके लिए हो सकता है मत्र 15,700 रुपे फिलहाल का price है ये prices हमेशा उपर नीचे होता रहता है मैंने description में link दिया हुआ है वहाँ से आप देख सकते है current price क्या है जिसवक्ती video आप देख रहे है ये monitor कही न कहीं आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है अगर आप trading का काम करना चाहते हैं तो इसके अलावा next के अगर हम बात करें तो वह भी LG के अंदर ही आ जाते है ये थोड़ा सा premium segment का जो है monitor है ये वाला जो monitor है LG का 24 inch का ही 24 QP 750 model है इसका और ये भी 2K ही है 25-60 x 14-40 pixel में आता है sRGB 99% इसका भी है height adjustable इसका भी है प्योट में भी जाएगा इसके अंदर खास बात ये है कि इसके अंदर HDMI भी मिल रहा है display यानि DP port भी मिल रहा है और USB type C का भी support मिल रहा है आपके laptop के माध्यम से या फिर आप docking station के माध्यम से direct type C से अगर यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी facilities के अंदर मिल जाती है और दिखने में भी बहुत ही premium नजर आता है बहुत ही खुबसूरत और height adjustable यह जो है monitor आपके लिए हो सकता है इसका price की बात करें तो यह 20,000 के आसपास में मिल जाता है यानि 20,000 के आसपास में आपको देखने को मिल जाता है इसी प्रकार अगर हम next की बात करें तो आ जाते हैं 27 इंच के अंदर LG के अंदर ही चुकि हम लोग totally 24 इंच पे बात कर रहे हैं लेकिन यह model बहुत ही बहतेरीन है यह 27 इंच के अंदर आता है LG QHD 2 के यानि की इसका भी जो resolution आपको मिलने वाला है वो 25, 60, 14, 40 ही मिलने वाला है यह 27 QN600 model है यह बड़ा ही LG का famous model रहा है 27 इंच का IPS डिस्पले के साथ में थिरी साइट बेजल आपको बहुत ही कम मिलने वाला है HDR10 का भी support मिलने वाला है और sRGB 99% मिलता है इसके अंदर dual HDMI और DP port के साथ में यह आता है और HDR10 होने के वाज़े से इसके अंदर color accuracy और color की जो quality होती है क्योंकि HDR10 के अंदर आपका white 100% white होता है और black 100% black होता है जिसके वैसे उसके जो quality है वो बहुत ही निखर के आती है इसके अंदर कोई भी text है बहुत ही smooth आपको दिखाई देगा और बिल्कुल भी clear दिखाई देगा तो images के मामले में भी और खास करके text के मामले में भी यह 2K के जो monitor होते है यह बहुत ही बहुत ही बहतरीन quality आपको परदान करते हैं खास करके अगर HDR10 है तो उसकी तो बात ही अलग है color में खास करके लेकिन हाँ without HDR भी आप जो है आप trading के लिए यूज़ कर सकते हैं यानि 25 साथ इंटू 1440 इसका पिक्सल मिल रहा है, IPS पैनल के साथ में HDR10 का भी सपोर्ट इसके अंदर मिल रहा है, 1 बिलियन कलर के साथ में आता है, हाइट अड़ेश्टेबल ये भी है, आई केर 75 हर्ट के अंदर आएगा, यानि आपके काम के लिए सेंसंग जैसे ब्रंड का भरोसा और उसके साथ में ये मोनिटर 24 इंच के अंदर बहुत ही बहतरीन आपके लिए ट्रेडिंग वर्क के लिए रहने वाला है, जिसका प्राइस करीब करीब 21,800 रुपे फिलहाल है, ये भी प्राइस हमेशा उपर नीचे होता रहाता है, करेंट प्राइस के लिए डिस्किप्सर में दिये गे लिंग पर आप जरूर क्लिक करें, इसके अलामा अगला हम बात करते हैं तो ये आजाता है, लेनवो का L-Series का, ये L-24Q-DOT-35 मॉडल है, लेकिन 24 इंच के कटगरी में ही हम इसको रखते हैं, ये भी 2K है, यानि की 25, 60 x 14, 40 पिक्सल के साथ में 2K मॉरिटर है, 16.7 मिलियन कलर के साथ में आएगा, 75 हर्ट स्रिफरे स्रेच के साथ में ये आएगा, इसके अंदर HDMI DP पोर्ट के साथ में आपको देखने को मिल रहा है, बहुत ही बहतरीन कलर, बहुत ही बहतरीन लुक्स के साथ में ये मॉरिटर बड़ा ही अच्छे बजट में आपको देखने को मिल जाएगा, इसका प्राइस मातर 17,500 रुपे आ रहा है, टू के रिजुलेशन के साथ में ऐसा ब्रांड लेनवो का बिलकुल आप बाई कर सकते हैं, थोड़ा सा लेनवो के अंदर और अच्छी सेग्मेंट में जाएंगे तो लेनवो का क्यू सीरीज आ जाएगा, जो कि इसका मॉडल ही लोगों को बहुत जादे पसंद आता है, यह क्यू सीरीज के अंदर Q24H-10 मॉडल है, यह 24 इंच का मॉडल है, और इसका भी पिक्सल 2 के का ही, 14-40 का जो है पिक्सल है, इसके अंदर आपको मिलता है, यह बहुत ही अल्टर सिलिम मॉनिटर है, बहुत ही जादे सिलिम होता है, खास करके इसका इस्टेंड का जो लुक है, वो बहुत ही प्यारा निकल करके आता है, USB Type-C का सपोर्ट इसके अंदर मिल रहा है, DP का सपोर्ट मिल रहा है, तीन वाट का दो इसके अंदर आपको स्पीकर मिल रहा है, जो की आडियो के लिए बहुत अच्छा परफर्मेंस देने वाला है, वार्म ग्रे कलर में आता है, बहुत ही प्यारा यह जो है कलर दिखने में लगता है, यानि टाइप C, HDMI और DP पोर्ट तीनों ही इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा, तो कोई भी आप्सन आपके पास में है, वो यूज़ कर सकते हैं, प्राइस की बात कर तो इस सेग्मेंट का प्राइस 21,500 रुपे है, बहुत ही बहतरीन प्राइस है, तो दोस्तों ये टेर्ट ट्रेडिंग के लिए अगर बहतर लेना चाहते हैं, तो वो एक अलग मैटर है, आप इसको 2K वाई कर सकते हैं, अन्निथा 4K की तो बात ही अलग है, बाकि 4K में भी अगर चाहिए तो उसका वीडियो में लेकर के आऊँगा, 4K में कौन सा आप ले सकते हैं, बाकि 24 इंच के अंदर अगर आपको चाहिए 2K, इनमें से कोई भी वाई कर लीजिये, ये बहुत अच्छे मोरिटर हैं, जिनको हम मैं प्रस्नली जानता हूँ, तो दोस्ते वीडियो इंफॉमेशन आपको कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट में ज़रूर बताएं, इसी परकार की बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, मैं मिलता हूँ नेक्ट किसी और अच्छी इंफ़र्मेटी वीडियो के साथ में, पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यबाद करता हूँ, आपका दिन सुभव,